हेलो भाई नमस्कार, मैं Durgesh अपने यूट्यूब चैनल Durgeshtrick में आपका फिर स्वागत करता हूं। आज मैं फिर एक नया वीडियो लेकर आया हूं जो खेत से रिलेटेड है। इसमें एक कमेंट आया है जो चौधरी जी ने बोला है। कमेंट आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट इसका दिखाई दे रहा होगा। इन्होंने बोला है कि मेरी जो ज़मीन है वो दो बीघा और सात Visva है, जिसमें से हमारे यहाँ जो लट्ठा चलता है वो पाँच दशमलव पाँच हाथ का चलता है। तो एक चीज़ मैं इनको क्लियर कर दे रहा हूँ कि हमारे यहाँ भी जो लट्ठा चलता है वो पाँच दशमलव पाँच हाथ का ही चलता है। तो उसी पर आधारित हमने कई वीडियो डाल दिया है। आप लट्ठे के बारे में और डिटेल में जानकारी चाहेंगे तो जा कर के देख सकते हैं। लेकिन अब बात करते हैं क्वेश्चन की। इनके यहाँ चलता है पाँच दशमलव पाँच हाथ का लट्ठा, और इन्होंने बोला कि हमें लंबाई पता है, अपने जो अपनी जो ज़मीन है उसकी लंबाई चौहत्तर लट्ठा है, लेकिन चौड़ाई हमें नहीं पता है कि कितना होगी। जबकि उनको पता है कि हमारा टोटल खेत दो बीघा सात Visva है। तो इसके आधार पर हम समझेंगे इनका चौड़ाई कैसे निकलेगा और कितना होगा, इसके बारे में डिटेल में जानकारी लेंगे। इन्होंने क्वेश्चन बहुत ही अच्छा पूछा है, जिससे इससे कई लोगों का भी फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि ऐसी कभी-कभी प्रॉब्लम होती है कि हमें इधर लंबाई पता है और चौड़ाई पता नहीं है कितना चौड़ा जाएगा। तो उसको पता करने के लिए आपको तो एकदम क्लियर पता रहता है कि नहीं हमारी ज़मीन कितनी है। अगर नहीं पता है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जा कर के देख सकते हैं कि कैसे पता करें कि ज़मीन कितना है। प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ी हुई है, आपके नाम पे कितनी ज़मीन है पता चल जाएगा। अब इन्होंने पहली बात बोला है कि मेरी जो टोटल ज़मीन है, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ टोटल जो प्लाट है वो इन्होंने बताया दो बीघा सात Visva, दो बीघा सात Visva. देखिए तो इन्होंने लट्ठा में मापा है जबकि लंबाई को, तो हमें चौड़ाई भी लट्ठा में चाहिए और उसका जो पूरा क्षेत्रफल होता है वो भी लट्ठे में चाहिए। तो इनके अनुसार मैं एक जो प्लाट इनका आएगा, मैं इन मानता हूं कि वो वर्गाकार होगा, सॉरी आयताकार होगा। इसके अनुसार इनकी इनका प्लाट होगा। इन्होंने बताया कि हमने जब इसको मापा तो ये आया हमारा चौहत्तर लट्ठा। ये हमें पता नहीं है कितना होगा, कितना चौड़ाई इसका आएगी। तो इसको हम पता करेंगे। कैसे पता करेंगे? क्योंकि हमें पूरे प्लाट का एरिया पता है, अर्थात क्षेत्रफल पता है। तो हमारा एक फार्मूला होता है, क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। अब क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई होता है तो हमें क्षेत्रफल पता है, लंबाई पता है, चौड़ाई हमें निकालना रहेगा तो आराम से निकल जाएगा। अब क्षेत्रफल कितना होगा, क्षेत्रफल हमें लट्ठा में निकालना पड़ेगा, वो वर्ग लट्ठा में आया है। जैसे दो बीघा में कितना वर्ग लट्ठा होगा, तो इसके बारे में हमने डिटेल में बता दिया है कि अगर पाँच दशमलव पाँच हाथ के हिसाब से चलेंगे, पाँच दशमलव पाँच हाथ के, तो इसमें एक दशमलव पाँच का जब गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा एक लट्ठे की लंबाई, एक लट्ठे की लंबाई आएगी आठ दशमलव दो पाँच, ये हो जाएगा फुट, आठ दशमलव दो पाँच फुट हो जाएगा। अब एक Visva में कितना होता है, कितना स्क्वायर फीट होता है, एक बीघा में कितना स्क्वायर फीट होता है, इसके बारे में डिटेल में हमने वीडियो बना करके प्रोवाइड कर दिया है, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। उसी के अनुसार जो दो बीघा होता है उसमें चार सौ एक बीघा में चार सौ वर्ग लट्ठा होता है। अर्थात मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, एक बीघा में चार सौ वर्ग लट्ठा होता है। एक बीघा में चार सौ वर्ग लट्ठा होता है तो दो बीघा में कितना वर्ग लट्ठा हो जाएगा, दो बीघा में हो जाएगा आठ सौ वर्ग लट्ठा। अब सात Visva में कितना वर्ग लट्ठा होगा तो इसको भी देख लेते हैं। एक Visva में, इधर मैं बता दे रहा हूँ, एक Visva में बीस वर्ग लट्ठा होता है तो सात Visva में हो जाएगा सात गुणे बीस, अर्थात ये जो आएगा ये आ जाएगा एक सौ चालीस वर्ग लट्ठा। अब जो हमारा पूरा एरिया आएगा इसमें क्या करेंगे, इसको और इसको, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारा दो बीघा सात Visva पूरा वर्ग लट्ठा में आ जाएगा। आशा करता हूँ ये आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब आठ सौ और एक सौ चालीस टोटल कितना हो जाएगा, आठ सौ प्लस एक सौ चालीस ये हो जाएगा नौ सौ चालीस, ये हो जाएगा वर्ग लट्ठा हो जाएगा, ये नौ सौ चालीस वर्ग लट्ठा हो जाएगा। अब हम हमें क्षेत्रफल पता हो गया नौ सौ चालीस है, लंबाई उन्होंने बताया कि लंबाई हमें पता है चौहत्तर लट्ठा है, लेकिन चौड़ाई नहीं पता है, तो चौड़ाई आराम से हम निकाल लेंगे। यहाँ पे लिखेंगे नौ सौ चालीस is equal to लंबाई कितना है चौहत्तर है गुणे चौड़ाई हमें पता करना है, चौड़ाई हमें पता करना है। अब चौड़ाई इधर लिख देते हैं, फिर इसके बाद चौड़ाई is equal to 940, जब बराबर की साइड आता है तो पक्षांतर करने पर यह बटा में चला जाता है, गुणे में रहता है, तो ये हो जाएगा चौहत्तर। इसका जब भाग देंगे तो आएगा बारह दशमलव आएगा बारह दशमलव सात जीरो दो सात, ये आ जाएगा लट्ठा। अर्थात जो इनकी चौड़ाई आएगी वो बारह लट्ठा से थोड़ी सा अधिक आएगी। तो आशा करता हूँ चौहान जी को अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि हमारी लंबाई कितनी होगी। इसी तरह आप किसी प्लाट का भी आराम से निकाल सकते हैं। आपको या तो चौड़ाई पता रहेगा या तो लंबाई पता रहेगा, इन दोनों में से कोई एक पता रहेगा और आपको पूरा अपनी ज़मीन पता रहेगी, तो किसी को निकाल सकते हैं आराम से। अब इनका जो प्लाट आएगा ये हो जाएगा सेवेंटी फोर, ये हो जाएगा बारह दशमलव सात जीरो नियर अबाउट, फिर इसके बाद ये हो जाएगा सेवेंटी फोर, ये भी बारह दशमलव सात जीरो इतना आ जाएगा। ये क्या किस में आएगा, लट्ठा में आएगा। जो पाँच दशमलव पाँच हाथ के अनुसार लट्ठा इनका चल रहा था उसके अनुसार इनका आएगा। तो आशा करता हूँ ये उनको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अब भी कोई प्रॉब्लम है कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत प्रेमपूर्वक धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।